Hello, very good evening everyone. कैसे हो प्यारे दोस्तों? तो आज का जो हमारा ये सेशन है, मैं आप लोगों के लिए एक नया टॉपिक लेके आया हूँ, वो है Modern History का। तो क्या टॉपिक है, कैसे हम देखेंगे, एक एक चीज़ें हम देख लेते हैं। देखिए, Modern History में आज हम डिस्कस करेंगे Revolt Of 1857, यानी कि 1857 की जो क्रांति है उसके बारे में। बट इससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि ये जो अपना सेशन है या ये जो अपना लेक्चर है, ये बेसिकली ऑप्शनल के लिए है, ठीक है, history Optional के लिए। वो स्टूडेंट जिनका ऑप्शनल हिस्ट्री या इतिहास ऑप्शनल है, उनके लिए मैं कोर्स है वो लेके आ रहा हूँ, ठीक है। तो ये एक आप लोगों के लिए एक सैम्पल वीडियो है ताकि आपको समझ में आ सके कि भैया कंटेंट क्वालिटी कैसे क्या रहने वाली है और अपना क्या डेप्थ तक अपन कवर है वो करने वाले हैं, ठीक है। तो इस लेक्चर में हम मेंस के हिसाब से चीज़ें कवर है वो करने वाले हैं, यानी ये जो क्लास है ये मेंस की ऑप्शनल ओरिएंटेड क्लास है, ठीक है। ये हिस्ट्री का ऑप्शनल का एक मैंने आपके लिए सैम्पल वीडियो यहाँ पे लेकर आया हूँ और आप लोग इसके रिगार्डिंग जो पीडीएफ हैं, इसके साथ ही हम बात करें डेली के जो करंट अफेयर वगैरह हैं दोस्तों, वो आपको Namaste Exam के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। आप Namaste Exam का टेलीग्राम चैनल है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, वहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों डेली मैं आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्विज वगैरह हैं, कुछ इंपॉर्टेंट से करंट अफेयर वगैरह हैं, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवाता हूँ। और भी जो डेली कुछ अपडेट होता है वो सारा आपको यहाँ पर मिल जाता है, यानी इनके माध्यम से आप लोग मेरे से जुड़ सकते हो और किसी भी तरह का कोई भी आपको कंटेंट वगैरह चाहिए हो तो यहाँ पर आप कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम चलते हैं हमारे टॉपिक की तरफ, लेकिन इससे पहले एक दो चीज़ें और देखनी है दोस्तों। 1857 के रिवोल्ट को लेके अलग-अलग हिस्टोरियन के अलग-अलग ओपिनियन है, ठीक है। जैसे अगर हम बात करें, कुछ हिस्टोरियन का ऐसा कहना है कि ये एक सिपाही म्यूटिनी थी, यानी सिपाहियों के द्वारा किया गया एक विद्रोह था। कुछ का ये कहना है कि ये इंडिया के सिविलियंस का एक विद्रोह था। कुछ का ऐसा कहना है कि ये मतलब भारत की जो इतिहास में एक बोल सकते हो एक, एक तरीके से वॉर था इंडिपेंडेंस का, आज़ादी का, कि भारतीय है वो ब्रिटिश के खिलाफ फॉर फ्रीडम के लिए लड़ाई है वो लड़ रहे थे। ऐसे अलग-अलग ओपिनियंस आपको देखने को मिलेंगे। और आगे और भी वर्ड मिलेगा, जैसे कुछ हिस्टोरियन कहेंगे कि एक नेशनल मूवमेंट था, कुछ कहेंगे नहीं है भाई नेशनल मूवमेंट था या नहीं था, वगैरह वगैरह हमें देखने को मिलेगा। तो हम इनके बारे में बात करेंगे और लास्ट में इस क्लास के बाद में आपको एक क्वेश्चन भी मिलेगा जो आपको अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन क्या एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। क्वेश्चन ही है वैसे कि in the words of R C Majumdar, R C Majumdar क्या है दोस्तों, एक हिस्टोरियन, एक इतिहासकार है। उनका क्या कहना है कि the revolt of 1857 is neither first nor national और nor a war of independence examine. Starting में मैंने आप लोगों के लिए वर्ड्स लिमिट है वो कुछ नहीं रखी है, बट आप अगर चाहो तो इसको 250 वर्ड्स में कवर कर सकते हो, नहीं 250 वर्ड्स में आपको ये आंसर है वो लिखना है।
देखो यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं, एक बात थोड़ा बता दूं। एक वर्ड है एग्जामिन। एग्जामिन का क्या मतलब होता है? एग्जामिन का मतलब ये है कि हमें इसके अंदर अच्छे से पॉइंट लिखने हैं, डिटेल से, विद एक्सप्लेनेशन के साथ। एक तरीके से आपको बोलूँ इन्वेस्टिगेशन है, प्रॉपर डिटेल के साथ हमें लिखना है। इस क्वेश्चन में देखो तीन चीज़ें पूछी हैं आपसे। पहला ये कह रहा है कि अठारह सौ सत्तावन की जो रिवोल्ट है ना, वो ना तो पहली लड़ाई थी। दूसरा कह रहा है कि ना ही अठारह सौ सत्तावन की जो रिवोल्ट है वो एक नेशनल यानी राष्ट्रीय मूवमेंट था, और कह रहा है कि ना ही ये आज़ादी की लड़ाई थी। इसको आपको लिखना है, यानी आपको इन तीन पॉइंटों को डिटेल से एक्सप्लेन करना है कि क्यों ये पहली लड़ाई नहीं थी, क्यों ये राष्ट्रीय आंदोलन नहीं था और क्यों ही ये आज़ादी की लड़ाई नहीं थी। ये तीनों पॉइंट आपको लिखने हैं, ठीक है। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। Got it? तो स्टार्टिंग में सबसे पहले क्या कर सकते हो, सबसे पहले आपको दोस्तों इंट्रोडक्शन में बेसिकली आप 1857 के रिवोल्ट के बारे में थोड़ा लिख देना। इसके बाद में आपको क्या क्या लिखना है वो हम डिस्कस करेंगे अभी, ताकि चीज़ें और अच्छे से क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो फटाफट चलते हैं टॉपिक की तरफ। देखो 1857 का जो रिवोल्ट है ये ब्रिटिशर्स के ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ एक बहुत बड़ी लड़ाई थी, क्योंकि जैसा हम जानते हैं कि 1599 यानी लगभग आप बोल सकते हो 1600 के राउंड इंडिया के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल आता है, जो कि इंडिया के अंदर धीरे धीरे अपने पॉलिटिकल पावर को एक्सपेंड करती जा रही थी। और हम बात करें तो कई तरीके से इंडिया को एक्सप्लोइट कर रही थी, इंडिया के लो, लोगों को, सिविलियंस को, फार्मर्स को, और कई तरह के मूवमेंट वगैरह भी हुए थे। तो वो हम सब एक देखने वाले हैं। तो थोड़ा सा बैकग्राउंड की बात करते हैं। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर, तो 1764 में देखते हैं बैटल ऑफ बक्सर की एक लड़ाई होती है। उसके बाद धीरे धीरे क्या है, ब्रिटिशर्स हैं, इनकी जो पॉलिटिकल पावर है, राजनीतिक जो पावर आप बोल सकते हो, वो लगातार क्या है, एक्सपेंड होती जाती है इंडिया में। और ये इंडिया के अंदर क्या है, इम्पीरियलिस्टिक पॉलिसी बनाते हैं, यानी अपने साम्राज्य को एक्सपेंड करने की पॉलिसी वो बनाते हैं। ट्रेड के द्वारा हर एक बेनिफिट है वो इंडिया से लेते हैं। तो कॉमन सी बात है, इंडिया और ब्रिटिश के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होगा, यानी आप बोल सकते हो कि इंडियन वर्सेस ब्रिटिशर्स के बीच में क्या है, ईस्ट यानी ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में क्या है, कॉन्फ्लिक्ट होगा। क्योंकि भैया दोनों एक ही जगह तो गड़बड़ तो होनी तय है। और जब कॉन्फ्लिक्ट होगा तो क्या होगा, किसी न किसी को गुस्सा आएगा। भाई जब आपका घर पे मम्मी पापा से किसी बात को लेके थोड़ा आर्ग्यूमेंट हो जाता है तो कॉन्फ्लिक्ट होता है, तो गुस्सा आता है ना। तो गुस्सा निकालने के दो तरीके हो सकते हैं किसी भी पर्सन में अगर हम बात करें। एक तो ये हो सकता है कि आपको कभी कभी गुस्सा है तो आपने फ्रस्ट्रेशन में दो तीन चीज़ें कह दी कि यार मम्मी सारे दिन आप मेरे को डांटते हो, उसको डांटते नहीं हो, ये हो वो है, ठीक है। एक ये है कि आपने प्रॉपर प्लानिंग के साथ घर ही छोड़ दिया कि नहीं भैया मैं तो घर ही नहीं रहूंगा, समझ रहे हो। तो इसके कई तरह के मेथड हो सकते हैं मोटे तौर पर। यानी मैं आपको ये समझा रहा हूँ, जब भी किसी कोई भी पर्सन हो, अगर वो किसी चीज़ से नाखुश हो तो दो काम कर सकता है। एक तो वो कर सकता है टेम्परेरी काम, गुस्सा या दो चार थप्पड़ ऊपर मार दी किसी को, जो कि आप कर नहीं सकते, वो कर सकते हो। एक हो सकता है कि आप प्रॉपर प्लानिंग के साथ काम करो कि नहीं भैया मेरे को घर छोड़ना है, मेरे को दूसरी जगह रहना है, तो मैं पहले अर्निंग करता हूँ, मेरी सेविंग वगैरह करता हूँ, आफ्टर that मैं ये करूँगा, तो इस तरीके से। तो वही बात हम देखेंगे।
थोड़ा सा मैं आपको बताऊं कि ब्रिटिशर्स जो इंडिया को एक्सप्लोइट कर रहे थे ना, तो इंडिया के लोग बहुत नाखुश और गुस्से में थे, उनमें असंतोष हो गया था, डिसकंटेंट हो गया था। तो इस डिसकंटेंट को शो करने के लिए उन्होंने दो मेथड यूज करे थे, एक था ट्रेडिशनल मूवमेंट और एक था प्रोग्रेसिव। ट्रेडिशनल का मतलब है परंपरागत मूवमेंट और प्रोग्रेसिव का मतलब है जिनका कोई प्रॉपर एक आउटकम आने वाला है। ट्रेडिशनल मूवमेंट का एग्जाम्पल की अगर हम आपको शॉर्ट में बात करें तो आपको मिलेंगे पीजेंट मूवमेंट, आपको मिलेंगे यहाँ पर ट्राइबल मूवमेंट। क्यों? क्योंकि दोस्तों ट्रेडिशनल मूवमेंट के कुछ फीचर्स होते हैं। ये वो मूवमेंट है जो सोसाइटी के एक लिमिटेड एरिया में होते हैं, इनका प्रॉपर गोल वगैरह हर चीज़ फिक्स नहीं होती। भाई किसानों का गोल क्या होता है? सिर्फ शॉर्ट टर्म कि हाँ जमींदार ने परेशान किया तो दो चार डंडे वंडे एक दिन जमींदार को गुस्से में लपेट दिया, ठीक है। ट्राइबल्स को दिक्कत आई तो एक दिन अंग्रेजों को दो चार पीटा, डट गए, काम रुक गया, समझ रहे हो? तो ये इस टाइप के मूवमेंट होते हैं ट्रेडिशनल। यानी ट्रेडिशनल मूवमेंट होते हैं, इनमें ना तो प्रॉपर गोल होता है, ना ही इनकी प्रॉपर स्ट्रेटजी होती है, ना ही इनकी प्लानिंग होती है, ना ही ये फॉरवर्ड लुकिंग होते हैं ज़्यादा, और ना ही आप बोल सकते हो कि इनमें लीडरशिप है वो भी लिमिटेड होती है। यानी ये कुछ पॉइंट्स हैं मैंने आपको बताई, ये ये पॉइंट्स क्या आपको लिमिटेड मिलेंगे, ठीक है। और प्रोग्रेसिव मूवमेंट वो होते हैं दोस्तों जिनमें कि प्रॉपर आप प्लानिंग के साथ काम कर रहे हो, यानी आपका गोल फिक्स है कि भैया मेरे को ये अचीव करना है। जैसे कि आप UPSC के प्रिपरेशन के लिए आपने टाइम टेबल बनाया, ठीक है, कॉलेज में आप किसी को फॉलो करते तो आपने प्रॉपर टाइम टेबल बनाया होगा कि हाँ इतने बजे वो यहाँ आएगी, मैं ऐसे मिलूंगा, काइंड ऑफ, तो वही बात यहाँ पर है, समझ रहे हो। यानी कि प्रॉपर एक प्लानिंग है, एक स्ट्रेटजी है आपके पास, आपका मोटिव है आपके पास, उसके बाद आप काम कर रहे हो, तो वो मोमेंट होंगे प्रोग्रेसिव। अगर हम बात करें तो गांधी जी के जो मोटे मोमेंट थे, यानी नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट था, इसके साथ सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट था, और हम बात करें सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट था, तो ये दोस्तों कुछ मोमेंट हैं जो आपके प्रोग्रेसिव मूवमेंट में काउंट होते हैं, क्योंकि ये प्रॉपर प्लानिंग के साथ इसमें नेशनल लीडर भी होते थे, हर एक चीज़ आपको देखने को मिलेगी और इनकी पहुंच भी काफ़ी ज़्यादा होती है। Got it? अब हम आगे देखते हैं 1857 के रिवोल्ट के कॉजेज। देखो 1857 की जो क्रांति है, रिवोल्ट है ना, इसके कुछ कॉजेज हैं। मोटे तौर पे कोई भी मूवमेंट या रिवोल्ट होता है ना, उसके दो कॉजेज होते हैं। एक तो आप बोल सकते हो लॉन्ग रूटेड। लॉन्ग रूटेड का मतलब जो काफी लंबे टाइम से चले आ रहे हैं। जैसे अगर हम बात करें इंडिया और पाकिस्तान के बीच में लॉन्ग रूटेड रीजन, आप क्या बोल सकते हो भैया पहले से दोनों में दुश्मनी चली आ रही है, तो आप बोल सकते हो बॉर्डर का इशू है, फलाना जो इशूज चले आ रहे हैं, डिप्लोमेटिक इशूज वगैरह हैं, वो क्या है टेम्परेरी, या बोल सकते हो कि लॉन्ग रूटेड रीजन है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में विवाद का। और इंस्टेंट रीजन वो होते हैं जिनकी वजह से लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। जैसे अगर हम बात करें, आपको ध्यान होगा सर्जिकल स्ट्राइक, क्यों? क्योंकि आपको याद है कि पाकिस्तान ने इंडिया के ऊपर क्या अटैक किया था, तो इंडिया ने क्या सर्जिकल स्ट्राइक की, यानी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में छिटपुट हुई। क्यों हुई? क्योंकि पाकिस्तान ने कुछ ना कुछ लड़ाई की थी ना, पाकिस्तान ने क्या किया था, अटैक किया था इंडिया पर, तो वो जो अटैक था वो क्या हो जाएगा, इंस्टेंट रीजन था, यानी तात्कालिक रीजन बोल सकते हो, जिसकी वजह से कोई मूवमेंट या कोई चीज स्टार्ट होती है। जैसे कि इंडिया और चाइना के बीच में एक बार डोकलाम इशू हुआ था कि डोकलाम को लेकर बात हो गई थी, तो वो इंस्टेंट रीजन था इंडिया और चाइना के बीच में डिस्प्यूट का।
ठीक है, तो ऐसे मोटे तौर पे किसी भी रीजन को दो पार्टों में क्लासीफाई है वो यहाँ पर करते हैं। और 1857 की रिवोल्ट की बात करें तो यहाँ पर जो इंस्टेंट रीजन था दोस्तों वो था सिपाहियों का। सिपाही को क्या था कि जो हमारे देश में सोल्जर्स थे, जो कि इंडियन सोल्जर्स थे, इनकी जो गन होती थी इसके अंदर गोली या आपको पता है कारतूस यूज होते थे, गोली बोल सकते हो आज के टाइम पर आप उसे, और उन कारतूस को प्रोटेक्ट करने के लिए खराब नहीं हो तो उसमें क्या है फेट लगाई जाती थी, एनिमल फैट, वसा। और वो दोस्तों काऊ या हम बात करें पिग, यानी गाय या सुअर की चर्बी से बनी हुई होती थी, तो वो एक ऐसी एक अवधारणा मानी जाती है जिसकी वजह से कॉन्फ्लिक्ट हो गया था, क्योंकि वो रिलीजियस सेंटिमेंट्स को हर्ट करने वाली बात हो गई थी ना, इसलिए। तो ये ध्यान रखना एक इंस्टेंट रीजन था इंडिया सॉरी मतलब इंडियंस और ब्रिटिश के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होने का। Got it. और लॉन्ग रीजन की बात करें तो आप लिख सकते हो कि ब्रिटिशर्स की एक पॉलिसी बोल सकते हो कि ब्रिटिशर्स की पॉलिसी इस तरीके से थी, प्लस में ब्रिटिशर्स क्या है लैंड रेवेन्यू के द्वारा इंडिया को एक्सप्लोइट कर रहे थे, प्लस में ट्राइबल्स हैं इनको राइट नहीं दे रहे थे, प्लस में हम बात करते हैं सिविलियंस को परेशान कर रहे थे, तो ये क्या है लॉन्ग रूटेड रीजन बोल सकते हो। या फिर आप बोल सकते हो पॉलिटिकल रीजन है, ये क्या आपके लॉन्ग रूटेड रीजन है जो कि काफी लंबे टाइम से चले आ रहे थे डिस्प्यूट के लिए। ठीक है, आई होप यहाँ तक क्लियर हो गए। अब हम बात करें मोटे तौर पे कॉजेज की, तो दोस्तों एक होते हैं पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक कॉजेस। आप इनको अलग अलग भी कर सकते हो, पॉलिटिकल कॉजेस, इकोनॉमिक कॉजेस, एक होते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन, एक होते हैं सोशियो रिलीजियस कॉजेस और एक होते हैं मिलिट्री कॉजेस। यानी मोटे तौर पे मैंने अठारह सौ सत्तावन की जो रिवोल्यूशन है, रिवोल्ट है, इसके क्या क्या रीजन्स थे, इनको चार भागों में डिवाइड किया है, political and economic, administrative, socio religious and military causes. ठीक है, इन एक एक को हम यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक की। दोस्तों पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक कॉजेज की आप बात करें तो ब्रिटिशर्स की एक पॉलिसी थी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, ध्यान होगा आपको। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स शॉर्ट में बताऊं तो ये एक पॉलिसी थी ब्रिटिशर्स की कि वो स्टेट इंडिया में या वो प्रिंसली स्टेट या वो छोटे छोटे राज्य हैं जिनके उत्तराधिकारी नहीं है, यानी उनके कोई संतान नहीं है खुद की, और वो किसी को दूसरे को अपना उत्तराधिकारी बनाना चाहते हैं, वो अलाउ नहीं है। एक तरीके से ये था कि भैया कोई भी राजा अगर उसके कोई पुत्र नहीं है, कोई संतान नहीं है, तो वो किसी दूसरे को सत्ता नहीं दे सकता। इस टाइप का कॉन्सेप्ट था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। तो क्या था, जिसके राजा के सत्ता मतलब संतान नहीं है, जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो मैं किंग हूँ कहीं का, मेरे कोई संतान नहीं है, तो सीधी सी बात है मेरे मरने के बाद जो राज्य है वो ब्रिटिश ने कहा कि ये हम ले लेंगे, हम इसको संभालेंगे, क्योंकि राजा के कोई संतान नहीं है तो राजा हर किसी को नहीं दे सकता। क्योंकि ब्रिटिश का कहना था कि भैया राज्य है ना वो राजा की प्रॉपर्टी नहीं है जो आप हर किसी को देते फिर ऐसे, वो कोई पब्लिक प्रॉपर्टी है ना कि राजा की खुद की प्राइवेट प्रॉपर्टी है कि हर किसी को देते चले। इसलिए राजा किसी दूसरे इंसान को यार अपने बेटे के अलावा किसी दूसरे को सत्ता नहीं दे सकता। ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। तो ब्रिटिशर्स क्या कर रहे थे, इस डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के मेथड के द्वारा इंडिया के जो स्टेट थे ना, इनको दोस्तों क्या बोल सकते हो कि एक्वायर कर रहे थे, इनको छीन रहे थे, ठीक है। और इंडिया को उससे बड़ा नुकसान हो रहा था। इवन कई बार तो ऐसा भी देखा गया था कि जो कमजोर राजा हुआ करते थे ना, उनके बेटों या उनके संतानों को मरवा देते थे ब्रिटिशर्स, ताकि संतान नहीं रहेगी तो राज्य वो छीन लेंगे। ऐसा भी ब्रिटिशर्स का कई बार देखा गया था, ठीक है। इसके बाद में आप बोल सकते हो सोवरेनिटी का, कि भैया अलग अलग स्टेट को अपनी सोवरेनिटी का इशू रहता था कि यार मेरी वैल्यू बनी रहेगी नहीं रहेगी वगैरह, समझ रहे हो इस तरीके से। तो ये सारी बात है। यानी मेन जो इशू था वो दोस्तों सक्सेसर की बात थी। जैसे अगर हम बात करें, नाना साहब थे, रानी लक्ष्मीबाई थी, ये खुद इनके संतान की इशू थी, यानी इनके उत्तराधिकारी का इशू था, इसलिए ये खुद इस पॉलिसी का विरोध करते थे और ब्रिटिशर्स क्या है इस पॉलिसी के द्वारा अपना फायदा लेते रहते थे, ठीक है। इकोनॉमिक कॉजेज आप बोल सकते हो कि ब्रिटिशर्स इंडिया को एक्सप्लोइट कर रहे थे, उनका लैंड रेवेन्यू सिस्टम था, उसमें रैयतवाड़ी महलवाड़ी है, वो भी क्या इंडिया को एक्सप्लोइट करने के तरीके थे। तो उससे क्या हम नाखुश थे क्योंकि वो हमें क्या टॉर्चर करते थे, ठीक है। फिर आते हैं socio religious causes. Socio religious causes की अगर हम बात करें तो दोस्तों इसमें आप कह सकते हो कि सोसाइटी और रिलीजन के भी कुछ ऐसे कॉजेज थे जो कि इंडिया या बोल सकते हो कि भारतीयों और ब्रिटिशर्स के बीच में कॉन्फ्लिक्ट के इशूज थे। क्योंकि ब्रिटिशर्स क्या हैं, हमारे रिलीजन को हमेशा नीचा दिखाते थे। ब्रिटिशर्स हमेशा इंडियन कल्चर को नीचा दिखाना चाहते थे। वो हर बार इंडियन कल्चर की बेइज्जती करते थे, उसको डाउनग्रेड करते थे, इसको अब्यूज करते थे, जो कि कहीं ना कहीं भारतीय सेंटिमेंट्स को हर्ट करता था। क्योंकि आप जानते हो कि धर्म या रिलीजन एक इंडिया में बहुत ही सेंसिटिव इश्यू है। आज भी आप देख सकते हो काफ़ी सारी पॉलिटिकल पार्टियां कैसी स्टेटमेंट दे देती हैं तो उस पर बड़ा ही बवाल हो जाता है रातों रात। यानी ब्रिटिशर्स क्या है बेसिकली हिंदू और मुस्लिम के इश्यूज को उठाते थे ज़्यादा, इस तरीके से कॉन्फ्लिक्ट करवाया जाए, इसके आपस में लड़वाते थे। ब्रिटिश हमें दिखाते थे कि उनका जो धर्म है, ईसाई धर्म, क्रिश्चियन धर्म है, वो बेस्ट है, इंडिया के हिंदू मुस्लिम धर्म अच्छे नहीं है। जैसे एक स्टोरी बताता हूँ, ब्रिटिशर्स क्या करते, एक पानी का कटोरा लेते, उसमें दो पत, एक लेते पत्थर, एक लेते लकड़ी का टुकड़ा। लकड़ी वाले टुकड़े पे लिख देते मतलब ईसाई या क्रिश्चियन, आप जो भी बोल सकते हो कि ये क्रिश्चियन है, क्रिश्चियन गॉड है, ईसा मसीह है, और पत्थर वाले टुकड़े पे लिख देते कि ये मतलब हिंदू या गॉड है, जो भी कुछ है, ठीक है। और फिर पानी में डुबोते, तो भाई कॉमन सी बात है, पत्थर पानी में भारी है तो डूब जाएगा, जबकि लकड़ी का टुकड़ा तैरता रहेगा। तो ब्रिटिशर्स क्या कहते हैं कि देखो हमारा धर्म अच्छा है इसलिए हवा में तैर रहा है, समझ रहे हो। तो ब्रिटिशर्स क्या है बेसिकली इस तरह की मतलब चीज़ें हैं यूज करते थे ताकि लोगों का ब्रेन वॉश करके उनको क्या डिस्टर्ब किया जा सके। ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। और इसके साथ ही ब्रिटिशर्स ने सोसाइटी में सती सिस्टम था, विडो सिस्टम था, उनको मतलब उसके अंदर रिफॉर्म लाए थे, यानी सती सिस्टम को बैन कर दिया था, विडो री मैरिज है, ये लागू कर दी थी। और दोस्तों ये कहीं ना कहीं चीज़ें देखो बुराइयां थी, मैं क्या कह रहा हूँ, ये चीज़ें बेशक बुराइयां थी, चाइल्ड मैरिज भी बुराइयां थी, लेकिन इससे हमारी सोसाइटी में एक डिसकंटेंट हो गया, क्योंकि ये क्या है हमारे कल्चर से जुड़ी हुई चीज़ें थी लोगों के, तो लोगों को इससे बड़ा ही आहट हुआ कि यार ये तो बहुत ही गलत हो रहा है भाई, ऐसे कैसे, तो लोग इससे भी नाखुश थे। तो ध्यान रखना ये भी एक रीज़न था कि सती सिस्टम बैन करना, विडो रीमैरिज, प्लस में अगर हम बात करते हैं पॉलीगेमी था, इसके ऊपर भी बैन लगा। तो ये बहुत सारे इशूज थे जिससे सोसाइटी क्या है ब्रिटिश से नाखुश थी कि क्यों वो हमारे रिलीजियस प्रैक्टिसेस में हस्तक्षेप करेंगे, ठीक है। इसके साथ ही एक रिलीजियस डिसेबिलिटीज एक्ट लाया गया था कि भैया हिंदू जो कॉस्ट्यूम्स है इनको रिफॉर्म के लिए, प्लस में कई सारे प्रोग्राम थे कि अगर आप इस क्रिश्चियन धर्म ज्वाइन करते हो तो ब्रिटिश आपको काफ़ी सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाते थे और इंडिया के देवी देवताओं को क्या नीचा दिखाने की कोशिश है वो करी जाती थी, उनको एब्यूज किया जाता था। और हम बात करते हैं जो ये रिलीजियस डिसेबिलिटीज एक्ट था, ये दोस्तों ये था, ये क्रिश्चियन धर्म को सपोर्ट करने के लिए था कि अगर आप क्रिश्चियन धर्म सपोर्ट कर रहे हो ना तो आपको बहुत सारे बेनिफिट मिलेंगे। ये बेसिकली इस टाइप से था कि भाई इंडिया के धर्म अच्छे नहीं हैं, ये कचरे हैं, इसलिए हम आप पे राज करें। ब्रिटिश ऐसा दिखाते थे ताकि इंडियंस को क्या है नीचे दिखाया जा सके और इन पे क्या है अपनी सारी पावर का यूज है वो किया जा सके। तो ये कुछ रीजन आप बोल सकते हो। एडमिनिस्ट्रेटिव कॉजेज की अगर हम बात करें तो दोस्तों उनका प्रशासन या उनका सिस्टम ही इस तरीके से था कि वो बायस था, उनकी हर एक पॉलिसी उनको ही फायदा पहुंचाती थी ब्रिटिशर्स को। यानी अगर हम बात करें सिंपल सी कि इंडियंस को अच्छी पोस्टों पे नहीं रखा जाता था, इंडिया के वर्कर्स को अच्छी सैलरी नहीं दी जाती थी, उनके साथ दुर्व्यवहार किया जाता था, करप्शन काफ़ी ज़्यादा था, कंपनी के आप, आपको पता है करप्शन बहुत ज़्यादा था, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी में करप्शन बहुत ज़्यादा था और प्राइवेट ट्रेड से वो प्रॉफिट कमाते थे, प्लस में इंडियंस पीजेंट को परेशान करते थे। तो ये उनका प्रशासनिक इशू आप बोल सकते हो। और सारी की सारी जो अपर पोस्टें थी हर एक डिपार्टमेंट में वो ब्रिटिशर्स के लिए होती थी, तो ये भी क्या है कहीं ना कहीं सही नहीं था। और इंडियंस को क्या है एकदम घटिया वाले काम दिए जाते थे कि भैया आप ये काम लायक हो। एक है मिलिट्री कॉजेज। मिलिट्री कॉजेज में आप ये लिख सकते हो कि मिलिट्री में काफ़ी सारे इश्यूज थे, यानी मिलिट्री के अंदर भी इंडियंस के साथ दुर्व्यवहार था, उनको लोअर पोस्टों में रखा जाता था, प्लस में उनको अच्छा खाना नहीं मिलता था, उनको चाहे जहीं काम के लिए भेज देते थे, ओवर टाइम उनसे काम करवाया जाता था, उनको फिर भी गालियाँ दी जाती थी। धर्म का इशू आप बोल सकते हो, साथ में ब्लैक एंड व्हाइट का इशू है वो सामने था। सोशल प्रैक्टिसेस के ऊपर क्या है अंगुलियाँ लगाई जाती थी कि आप सोशल प्रैक्टिसेस जैसे आप दाढ़ी नहीं रख सकते, मूछें नहीं रख सकते, ऐसे रहना है, ये सारे इशूज थे। प्लस में एक था बहुत ही इंपॉर्टेंट, वो आपको ध्यान रखना है, वो था द पोस्ट ऑफिस एक्ट 1854।
ये बेसिकली ये एक्ट था कि इस एक्ट में ये प्रोविजन था कि आर्मी में जो भी लोग हैं, ठीक है, यानी इंडियन आर्मी में जो भी लोग हैं उनको अपने घर वालों को कोई लेटर वगैरह भेजना है तो बिना किसी स्टाम्प के बॉक्स में डाल दो और वो डायरेक्टली उस पते पे पहुंच जाएगा, यानी आपको स्टाम्प टिकट लगाने की जरूरत नहीं होती थी। यानी एक तरीके से क्या थी, प्रिविलेज थी। लेकिन डलहौजी ने इसको 1854 में क्या है, बैन कर दिया कि नहीं भैया ये नहीं है। तो इससे भी डिसकंटेंट हो गया, क्योंकि एक तो सैलरी ऑलरेडी कम है, ऊपर से आप स्टाम्प का खर्चा बढ़ा रहे हो, तो लोगों को लग गया बुरा कि यार एक आधी तो छूट मिलती थी हमें, वही प्रिविलेज आपने ले ली, तो ये भी एक रीजन आप बोल सकते हो, ठीक है। इसके साथ ही एक और कानून था, वो था the general services enlistment act, the general services enlistment act. ये लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे था। इसमें ये था, ये रहा यहाँ पे देखो लिखा हुआ है the general service enlistment act. इस एक्ट में भी ये प्रोविजन था कि जो आर्मी है इंडिया की उसको ब्रिटिश एम्पायर में कहीं भी पोस्ट किया सकता है, यानी ओवरसीज इंडिया के बाहर भी कहीं डिप्लॉय कर सकते हैं। और दोस्तों उस जमाने में कोई भी देश अपनी, कोई भी पर्सन अपने देश को छोड़ के जाता था ना, तो उसको अच्छा नहीं मानते थे। आज तो जैसे क्या है, प्रतिष्ठा का टॉपिक हो गया है, आप दुबई रहते हो, आप कनाडा रहते हो, लेकिन उस टाइम पे देश छोड़ के जाने का मतलब है कि आपने घर बार सब कुछ छोड़ दिया है, आप जिम्मेदार पर्सन नहीं हो, यानी जो लोग बेकार होते थे ना उनको देश छोड़ना होता था। तो इसलिए इंडिया के सोल्जर क्या हैं, इंडिया को छोड़ के दूसरी जगह जाना नहीं चाहते थे, और ये भी एक इशू था। तो इस एक्ट में ये प्रोविजन किया गया था कि इंडियंस को कहीं भी पोस्टेड किया सकता है। तो ये भी क्या एक डिस्प्यूट हो गया था कि भैया हम नहीं जाएंगे, हमारी धरती को छोड़कर, कई सारे भारत माता वगैरह के इश्यूज हैं, ठीक है। तो ये मैंने कुछ आपको कॉजेज बताए कि इन इन इश्यूज की वजह से मामला क्या है, बढ़ता जा रहा था, ठीक है। इसके बाद में थोड़ा सा ये आता है कि 1857 का जो मूवमेंट है वो स्टार्ट कहाँ से क्या होता है। तो दोस्तों ये prelims वगैरह के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जैसे फरवरी महीने में एक इशूज़ वगैरह है तो ये prelims के लिए है, तो ये स्लाइड अपन prelims के हिसाब से देख लेंगे। अभी एक बात थोड़ा सा हम आगे देखते हैं। मैन है, मेन चीज़ बाद में ये आती है मेंस के लिए, ऑप्शनल के लिए आप बोल सकते हो कि 1857 का जो रिवोल्ट था इसका नेचर कैसे था, क्या इसकी प्रोसेस वगैरह थी, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यानी नेचर कैसा था, इसका आउटकम क्या क्या था, फेल्योर वगैरह क्यों हुआ, ये हम देखेंगे, ठीक है। तो थोड़ा नेचर देख लेते हैं। नेचर का मतलब इसकी प्रकृति कैसी है। जैसे दोस्तों मैं आपसे एक पूछूं, नेशनल मूवमेंट का क्या मतलब होता है? नेशनल मूवमेंट का मतलब राष्ट्रीय आंदोलन, यानी वो आंदोलन जिसका एक नेशनल मोटो है, यानी ऑल इंडिया बोल सकते हो कि ऑल एक होल कंट्री का एक मोटो का कोई टारगेट है, उसके लिए मूवमेंट होते हैं वो होते हैं, ठीक है। जैसे कि नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट था वो नेशनल मूवमेंट था, ठीक है। लेकिन हम बात करें यहाँ पर कि भैया अठारह सौ सत्तावन की जो रिवोल्ट था ये किस टाइप का था। तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन का जो रिवोल्ट था ना, ये कुछ कीवर्ड्स हैं, इनका आप यूज कर सकते हो। ये मैंने लगभग आठ नौ के आसपास कीवर्ड लिखे हैं, ये आप किसी भी मोमेंट में यूज कर सकते हो उसका नेचर का पता करने के लिए, जैसे कि नेशनल इश्यू। अब आप बताइए क्या 1857 के रिवोल्ट का इस जो इश्यू था या जो रीजन था, क्या वो नेशनल इश्यू था क्या? बिल्कुल नहीं था। जो भी लोग थे वो सब अपने फायदे के लिए लड़ रहे थे। जैसे मैं आपको यहाँ पे बताऊं, ये जो लीडर थे, नाना साहब थे, बेगम हजरत महल थी, खान बहादुर थे, कुंवर सिंह थे और रानी लक्ष्मीबाई थी, ये सिर्फ अपने फायदे के लिए लड़ रही थी, ठीक है। नाना साहब सिर्फ अपनी कुर्सी बचाने के लिए लड़ रहे थे, ठीक है, आज़ादी से मतलब नहीं था, ये सिर्फ अपनी कुर्सी बचाने के लिए लड़ रहे थे। आर्मी के लोग थे, इंडिया के सिपाही थे, वो सिर्फ अपनी पोस्टों को बचाने के लिए लड़ रहे थे। बेगम हजरत महल है, वो अपने लखनऊ में अपनी सीटों के लिए लड़ रही थी। हम बात करें इसके साथ ही रानी लक्ष्मीबाई है, वो भी अपनी गद्दी की भैया मेरी गद्दी को वो छीन ना ले इसलिए लड़ रही थी। यानी आप देख सकते हो क्या ये नेशनल इशूज है? बिल्कुल नहीं है। नेशनल इशूज का मतलब क्या था? सबके इशूज सेम होने चाहिए थे, सबका इशू सेम नहीं था, अलग अलग था। हाँ, लड़ना सबको ब्रिटिश से था, लेकिन सबके टारगेट अलग अलग थे। जैसे ही नाना साहब को अपना टारगेट मिला, उन्होंने लड़ाई छोड़ दी। जैसे ही अगर हम बात करें बेगम हजरत महल का टारगेट पूरा हुआ, उन्होंने लड़ाई छोड़ दी। रानी लक्ष्मीबाई को टारगेट मिला, उन्होंने लड़ाई छोड़ दी। इस तरीके से तो दोस्तों बताओ कहाँ से नेशनल मूवमेंट हो पाएगा, क्योंकि एक मोटिव ही नहीं था क्लियर, नेशनल मोटिव ही नहीं था कि भाई हमारा टारगेट ये है। और दूसरी बात, अगर नेशनल मोटिव होता, एक राष्ट्रीय आंदोलन होता, तो कॉमन सी बात है, आपको पता है एक नेशनल वाली फीलिंग होती, पूरे देश में एक साथ मूवमेंट होता। जबकि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में आपको ध्यान होगा, ये एक साथ नहीं हुई थी, ये अलग अलग एरिया में हुई थी। जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, ये देखिए, ये अठारह सौ सत्तावन का जो रिवोल्ट है 1857 का, ये फरवरी जनवरी से स्टार्ट होता है, वैसे जनवरी एंड से, ठीक है, और जून तक जाके पूरे इंडिया में धीरे धीरे फैलता है। तो आप देख लो, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, मतलब छः महीने, सोच के देखो छः महीने धीरे धीरे अलग अलग जगह स्टार्ट हो रहा है। तो बताओ जब एक साथ स्टार्ट ही नहीं हो रहा तो कहाँ से इसको नेशनल मूवमेंट बोलोगे? हुआ क्या, एक बार यहाँ किसने विद्रोह कर दिया, दो दिन बाद यहाँ किसने कर दिया, तीन दिन बाद यहाँ कर दिया, चार दिन बाद यहाँ, पाँच दिन बाद यहाँ, दस दिन बाद यहाँ, तो कहाँ से इसको नेशनल मूवमेंट आप बोलोगे, ठीक है। ये prelims में पूछते हैं वैसे इस टाइप का कि मूवमेंट कौन सा कहाँ स्टार्ट हुआ था, सीक्वेंस वगैरह, तो ये ध्यान रखना, थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए कि कहाँ कहाँ स्टार्ट हुआ था। और इसके बाद में ब्रिटिशर्स ने इस मूवमेंट को दबाया था, वो भी हम देखेंगे। तो पहली बात है, नेशनल इशू था क्या, बताइए ना सर जी नहीं था। सर जी क्या ये मूवमेंट नेशनल लेवल पे था? बिल्कुल नहीं था, सिलेक्टेड एरिया में था, बंगाल में था, बिहार में था, लिमिटेड एरिया में था, तो ये भी नहीं है। गोल, गोल कोई फिक्स नहीं था, सबके सिर्फ अपने पर्सनल बेनिफिट थे, तो भैया ये क्या है, इसके गोल भी नहीं है। लीडरशिप रीजनल लीडर थे, कोई नेशनल लीडर था ही नहीं, तो लीडरशिप की भी क्या है, भारी दिक्कत थी, ठीक है। क्लास पार्टिसिपेशन कम था, क्योंकि सोसाइटी के काफ़ी सारे सेक्शन शामिल तो हुए थे, लेकिन वो अलग अलग टाइम पर हुए थे, तो वो भी क्या है, था तो सही लेकिन कम मात्रा में था। नेशनल लेवल का लीडर कोई नहीं था।
प्लस में प्लानिंग थी क्या? कोई प्लानिंग नहीं थी इसमें, सिर्फ अपनी मर्जी ही वैसे लड़ना शुरू कर दिया। अंग्रेजों को, किसानों को गुस्सा है, किसानों ने लड़ाई शुरू कर दी, सिपाहियों को गुस्सा है, सिपाहियों ने लड़ाई शुरू कर दी, तो कहाँ से इसको बोलोगे? स्ट्रेटजी, कोई प्रॉपर स्ट्रेटजी प्लानिंग थी नहीं, तो कहाँ से आप बोलोगे? एक्सपेंशन, ज्योग्राफिकल एक्सपेंशन लिमिटेड था, पूरे एरिया के अंदर नहीं फैल पाया था। अगर हम बात करें तो जमींदार और जो पैसे वाले लोग थे, जो एलिट क्लास थी ना, उसने तो इसमें भाग भी नहीं लिया, पार्टिसिपेट भी नहीं किया, तो वो तो ब्रिटिश का साथ दे रहे थे। और एक दसवां रीजन आप ये भी लिख सकते हो कि इसका फॉरवर्ड लुकिंग नहीं था, बैकवर्ड लुकिंग प्रोग्राम था। फॉरवर्ड लुकिंग का मतलब ये कुछ आगे बढ़ने की बात नहीं थी, इसमें कोई human right, fundamental right, democracy से बात नहीं की गई थी, इसमें उल्टा हम पीछे जा रहे थे, अंग्रेजों से हम पीछे वापस क्या मुगलों की तरफ जा रहे थे, वापस हम मुगलों का राज लेके आ रहे थे, बहादुर शाह जफर उधर भाग रहे थे, बैकवर्ड लुकिंग का था। तो कहाँ से इसको आप बताओ बोलोगे? गॉट इट है? तो ये नेचर आप इन कीवर्ड से एक्सप्लेन कर सकते हो, ये कुछ कीवर्ड्स मैंने आपको दे दिए हैं, तो इनको आप नोट डाउन कर लेना। रिजल्ट की बात करें तो आपके सामने रिजल्ट है भैया, सेंट्रल लीडरशिप बिल्कुल नहीं है, यानी नेशनल लेवल की लीडरशिप थी नहीं, जमींदार और एजुकेटेड लोगों ने पार्टिसिपेट नहीं किया, सिर्फ लिमिटेड एरिया में। हम बात करें आइडियोलॉजी है वो भी क्लियर नहीं थी, सब अपने फायदे के लिए, जैसा मैंने आपको बताया ना कि लक्ष्मीबाई है झांसी की, वो झांसी की लड़ रही थी। हम बात करें बेगम हजरत महल है, वो सिर्फ अपने कानपुर के, अपने एरिया के लिए, नाना साहब हैं वो अपने कानपुर में अपनी गद्दी के लिए, और फॉरवर्ड लुकिंग प्रोग्राम नहीं था। तो ये कुछ आप पॉइंट्स बता सकते हो कि भैया इसका रिजल्ट ये था, यानी सिर्फ और सिर्फ इश्यूज पर्सनल थे, कोई स्ट्रॉन्ग लीडरशिप नहीं है, ना ही प्लानिंग है, ना ही स्ट्रेटजी है, ना ही कोई गोल वगैरह फिक्स है, और नेशनल वैल्यूज तो थी नहीं, वी वाली फीलिंग तो थी नहीं, वी वाली फीलिंग होती तब तो भैया सब साथ आते ना, लेकिन साथ आई नहीं, कोई मॉडर्न वैल्यूज नहीं थे, आप बोल सकते हो कि नो मॉडर्न वैल्यूज, ठीक है। डेमोक्रेसी की जगह वापस क्या कर रहे थे हम, राजा महाराजा की तरफ जा रहे थे कि वो हमारा राजा है, तो भैया पीछे कौन जाता है आज के टाइम में बताओ, यानी आप बोल सकते हो कि बैकवर्ड लुकिंग था, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट मैंने आपको बताया, ठीक है। ओवरऑल अगर हम बात करें तो आप बोल सकते हो कि हाँ ये जो मूवमेंट था ये ट्रेडिशनल से तो कुछ हटके था, क्योंकि ट्रेडिशनल मूवमेंट में तो क्या है थोड़े कम लोग पार्टिसिपेट करते हैं, लेकिन इसमें पार्टिसिपेट तो ठीक ठाक किया लोगों ने, लेकिन फिर भी सब लोग नहीं थे। तो आप वैसे बोल सकते हो कि 1857 का जो रिवोल्ट था ना, ये मोर देन ट्रेडिशनल था, मोर देन ट्रेडिशनल, और बोल सकते हो लेस देन क्या हो गया आपके पैन इंडिया मूवमेंट या प्रोग्रेसिव मूवमेंट, यानी बीच का सा जुगाड़ था ये आपको ध्यान रखना है। यानी पीछे अभी तक जो मूवमेंट हुए थे अठारह सौ सत्तावन से पहले उनसे अच्छा था, ऐसी बात नहीं है, लेकिन काफी सारी कमियां इसके अंदर आप बोल सकते हो, ठीक है। ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। फेल क्यों हुआ मैं आपको सारे पॉइंट्स बता चुका हूँ भैया, लीडरशिप नहीं है, जब आपके टेक्नोलॉजी आपके पास नहीं है, कॉमन सी बात ही है, और आप जब खुद कुछ लोग क्या है इंडिया के अंदर क्या है, कुछ लोग खुद ब्रिटिश को सपोर्ट कर रहे थे। तो जब कॉमन सी बात यह कि कैसे काम चलेगा, जैसे हम यहाँ पर देखें कि नॉर्थ इंडिया साउथ इंडिया अलग अलग एरिया में टाइम पे नहीं चला, कहीं पे आज मूवमेंट हो रहा है, कहीं पे दो दिन बाद, कहीं पे दस महीने मतलब दस दिन बाद, कहीं पे दो महीने, कहीं पे तीन महीने, तो आउटकम आना सवाल था ही नहीं, क्योंकि ब्रिटिश ने क्या दबा दिया इतने में तो धीरे धीरे। इंपैक्ट की बात करें तो दोस्तों इसके बहुत सारे इंपैक्ट पड़ते हैं। यानी ब्रिटिशर्स को एक तरीके से हमने थोड़ा चैलेंज किया था, तो ब्रिटिशर्स को लगा कि यार इंडियंस को हल्के में लेना सही नहीं है, तो ब्रिटिश ने काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ से सीखी हैं। उन्होंने क्या है 1857 के रिवोल्ट के बाद में क्या होता है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी है इसका रूल चला जाता है इंडिया से, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता खत्म हो जाती है और डायरेक्टली ब्रिटेन की जो महारानी है वो कहती है कि भैया अब हम संभालेंगे, बहुत दिन हो गया, ईस्ट इंडिया कंपनी है उसने बहुत कर लिया, अब सब बागडोर हम देखने वाले हैं और अब क्राउन का रूल है वो आएगा। हाँ, ईस्ट इंडिया कंपनी थोड़ी बहुत चलेगी लेकिन ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगी, यानी अब क्राउन की ज़्यादा चलने वाली है, ब्रिटेन की महारानी डायरेक्टली क्या गवर्न करेगी, प्लस में प्रशासनिक लेवल पे चीज़ें चेंज होगी, मिलिट्री लेवल पे चीज़ें चेंज की जाएंगी, ब्रिटिश ऑफिसर्स को ज़्यादा अपॉइंट किया जाएगा। अगर हम बात करते हैं आर्मी के अंदर विद्रोह हुआ तो आर्मी को वो स्ट्रॉन्ग करेंगे, इंडियंस का रिप्रेजेंटेशन कम करेंगे आर्मी में, यानी आर्मी के अंदर भारतीय जवानों की संख्या कम करी जाएगी, भारतीयों को अलग अलग बांट देंगे, जैसे कि अलग अलग रेजिमेंट बनाई जाएंगी, Jat regiment, Sikh regiment, Rajput regiment, Muslim regiment, Gorkha regiment, यानी इनमें गोरखा रेजिमेंट मतलब उसमें सिर्फ गोरखा लोग होंगे, यानी रेजिमेंट्स का क्या था कि अलग अलग लोग इनमें रहेंगे, सिख रेजिमेंट मतलब उसमें सिर्फ सिख लोग ही रहेंगे, ताकि लोगों को अलग अलग बांटा जाए तो इनमें यूनिटी वाली फीलिंग नहीं हो, क्योंकि लोग साथ नहीं रहेंगे तो वी वाली फीलिंग नहीं होगी, ब्रिटिश इसका काम चलता रहेगा। ठीक है, इसके साथ ही वो इंडिया के अंदर अपनी कमांड को और स्ट्रॉन्ग करना चाहेंगे, तो जो जो गलतियां उन्होंने करी हैं वो उससे क्या सबक लेंगे और काफ़ी सारे एक्ट लाएंगे। जैसे एक आएगा इंडियन सर्विस एक्ट आएगा, उसके अंदर पास किया जाएगा, उसके अंदर बहुत सारी क्वालिफिकेशंस वगैरह हैं, कई सारी चीज़ें इंप्लीमेंट करी जाएंगी। ठीक है, तो ये कुछ इंपैक्ट्स हैं, वैसे मैं आपको ये सारे कीवर्ड बता दूंगा। अब हम क्वेश्चन पे आते हैं। तो अब मुझे बताओ कि क्या इस क्वेश्चन को पढ़ने के बाद आप लिख सकते हो क्या? कैन यू राइट? बताओ क्या आप क्वेश्चन को लिख सकते हो? सोच के देखो दो मिनट। हम्म, सर हाँ लिख तो सकते हैं, ऐसा तो नहीं है। बिल्कुल। अब देखो मैं आपको एक एक चीज बताऊंगा यहाँ पर, ठीक है। इससे पहले मैं आपको चलो एक दो चीज हो रहे हैं थोड़ा और क्लियर कर देता हूँ। एक अपन खाली पेपर यहाँ ले लेते हैं, ये पड़ा, आप सुनिए एक चीज बता रहा हूँ। चीज ये है दोस्तों, दो हिस्टोरियन है, एक का नाम है आरसी मजूमदार, ठीक है, और दूसरे का नाम है वो है एस एन सेन। सुना होगा आपने नाम एस एन सेन। तो RC Majumdar and S N Sen है ना, इन दोनों हिस्टोरियन का एक पॉइंट ये कहना है कि भैया ये एक नेशनलिस्ट मूवमेंट नहीं था, मैंने क्या कहा कि ये एक नेशनलिस्ट मूवमेंट नहीं था, यानी हिंदी में बोलूं तो ये एक राष्ट्रीय आंदोलन नहीं था। ये ध्यान रखना कि आरसी मजूमदार और एस एन सेन इस बात पर एग्री थे कि 1857 का रिवोल्ट है ना, वो एक नेशनलिस्ट मूवमेंट नहीं था। ठीक है, इस चीज पे दोनों एग्री करते हैं, गॉट इट। इसके बाद में इनके अलग अलग ओपिनियन भी हैं, जैसे कि आरसी मजूमदार का ये कहना था, सुनो ध्यान से, दोनों ने क्या कहा कि भैया ये राष्ट्रीय आंदोलन नहीं था। अब बात आती है सर फिर क्या था, बताओ तो सही भाई, पता तो चले ना, कोई लड्डू था, बम था, क्या था, कोई टिकड़ी विकड़ी फुसफुस वाले पटाखे थे, कुछ तो होगा। तो वो देखते हैं दोस्तों, आरसी मजूमदार थे ना, इनका ऐसा कहना था कि ये एक सिपाही म्यूटनी है, ठीक है, सिपाही विद्रोह है, ध्यान रखना। इनका कहना था कि एक क्या है, सिपाही विद्रोह है। मैंने क्या कहा, ये एक सिपाही विद्रोह है, यानी आरसी मजूमदार का मानना था कि भैया जो इंडिया में इंडियन सोल्जर्स थे ब्रिटिश आर्मी में ना, उनमें डिसकंटेंट था और उन्होंने ये रिवोल्ट किया था। ये आपको ध्यान रखना है, गॉट इट। प्लस में इन्होंने और क्या कहा कि it is not a freedom struggle movement, not a freedom struggle movement, यानी कहा कि सिपाहियों ने विद्रोह किया था तो इसलिए सिपाही विद्रोह था। और कॉमन सी बात है, सिपाही ने अपने राइट्स के लिए है, यानी सोल्जर्स ने अपने राइट्स के लिए प्रोटेक्ट करने के लिए मूवमेंट किया है, तो फ्रीडम की तो बात थी नहीं, क्योंकि सिपाही नाखुश थे ना, तो उन्होंने विद्रोह किया है और इसलिए ठीक है। अब सिपाही शामिल हुए तो इनका कहना था कि भैया सोसाइटी का बाकी सेक्शन धीरे धीरे शामिल हो गया, क्योंकि सिपाही कहाँ से आते थे, कोई सिपाही है तो है नहीं कि भगवान ने ऊपर से पैदा किए थे। भैया सिपाही कौन थे, हमारे देश के किसानों के बेटे बेटियां थे, किसी के पापा थे, किसी के मम्मी, कोई था, इस तरीके से। यानी सिपाही क्या थे, हमारी सोसाइटी से कनेक्ट थे, और जब सिपाहियों ने विद्रोह किया तो लोगों ने भी उनके साथ सपोर्ट कर दिया और इसलिए सोसाइटी के बहुत सारे सेक्शन इसमें पार्टिसिपेट कर गए थे। लेकिन टारगेट इसका क्या था, इसका सिर्फ सिपाहियों के अपने इंटरेस्ट के लिए था। तो ये फ्रीडम स्ट्रगल की बात नहीं करते, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, आरसी मजूमदार का कहना था कि ये एक सिपाही विद्रोह था और ये फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट नहीं है। क्यों नहीं है वो मैंने आपको बता दिया, गॉट इट। और दूसरी बात करते हैं एस एन सेन की। तो एस एन सेन भाई साहब का क्या कहना था, एस एन सेन हिस्टोरियन का ये कहना था कि ये एक पीपल रिवोल्ट था, यानी मैंगो पीपल का रिवोल्ट था, आम जनता का एक विद्रोह था। एस एन सेन का कहना था कि ये आम जनता का एक रिवोल्ट था, आजादी की लड़ाई नहीं थी। प्लस में क्या कहा, आजादी की लड़ाई नहीं है, सॉरी आजादी की लड़ाई, सॉरी सॉरी आजादी की लड़ाई है, मैं सॉरी मैंने क्या कहा, एस एन सेन का मानना था कि ये एक पीपल रिवोल्ट है, प्लस में जनता ने आजादी की लड़ाई मूवमेंट है वो क्या नहीं, इस बोल सकते हो। एस एन सेन का इस चीज को लेके एग्री थे कि ये है, ये वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था, वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था, ये ध्यान रखना है। तो यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन किस तरीके से आ सकता है, आपको पता होना चाहिए कि कौन सा किसने कहा। यहाँ पर मैंने क्या बताया, सुनिए ध्यान से।
मैंने आपको ये बताया भी कि आरसी मजूमदार और एस एन सेन दोनों एक चीज पे एग्री हैं, दोनों दोस्त किस पे, कि एक राष्ट्रीय आंदोलन नहीं था, ठीक है, लेकिन दोनों अलग अलग भी हैं। अलग अलग किस पे हैं, जैसे आरसी मजूमदार का ऐसा कहना था कि ये एक सिपाही म्यूटिनी थी और फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट नहीं है, क्योंकि सिपाही अपने फायदे के लिए लड़ रहे थे। जबकि एस एन सेन का कहना था कि भैया ये आम जनता के द्वारा किया गया एक विद्रोह था, प्लस में आजादी की लड़ाई थी, ठीक है। ऐसा क्यों कहा उन्होंने कि आजादी की लड़ाई थी, वो समझाता हूँ। क्योंकि एस एन सेन का कहना था कि भैया अमेरिका में भी ऐसी लड़ाई हुई थी, जब अमेरिका आजाद हुआ था ना तो उसमें भी सेम ऐसी लड़ाई हुई थी, जनता ने विद्रोह किया था, उसके बाद आजादी मिली थी, तो सेम वही चीज यहाँ पर थी, यानी यहाँ पर अभी आजादी के लिए लड़ाई है वो लड़ी गई थी, ध्यान रखना। जैसे कि फ्रेंच वॉर हुआ था तो उसमें भी ऐसी लड़ाई लड़ी गई थी और उसके बाद आजादी मिली थी, तो उसी कॉन्सेप्ट पे एस एन सेन का मानना था, यानी वहां पर भी लड़ाई आजादी के लिए ऐसी ही लड़ी गई थी जैसे इंडिया में ये हुआ था 1857 का, और इसलिए उनका कहना था एस एन सेन का। Got it. तो एग्जाम में थोड़ा सा ध्यान रखना कि क्वेश्चन कैसे आता है, आप उसको वैसे ही अटेम्प्ट है वो कर लेना। लेकिन एक चीज क्या याद रखनी है कि आरसी मजूमदार और एस एन सेन एक बात पे दोनों एग्री करते हैं कि नेशनलिस्ट मूवमेंट नहीं था। क्यों नहीं था नेशनलिस्ट मूवमेंट, वो भी बता देते हैं दोस्तों। दोनों इस बात पर एग्री इसलिए थे कि ये नेशनलिस्ट यानी राष्ट्रीय आंदोलन नहीं है, क्योंकि राष्ट्रीय आंदोलन के मैंने कुछ फीचर्स बताए कि नेशनल लेवल का मुद्दा होना चाहिए, प्लस में उसका लीडर है वो भी नेशनल होना चाहिए, और सारी एक साथ स्टार्ट होना चाहिए। क्या ये मूवमेंट ऐसा था क्या? बिल्कुल नहीं था, ठीक है। हुआ क्या था, स्टार्टिंग में सिपाहियों ने विद्रोह किया, रिवोल्ट किया, फिर धीरे धीरे आम जनता शामिल हो गई, तो इस टाइप का मूवमेंट था। तो कैसे इसको आप नेशनल मूवमेंट बोल सकते हो, ठीक है। तो ये ध्यान रखना कि आरसी मजूमदार और एस एन सेन दोनों इस बात पर एग्री करते हैं कि ये एक नेशनलिस्ट मूवमेंट नहीं था, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। इंपैक्ट की बात करें तो दोस्तों मैंने आपको बताया कि क्राउन का रूल खत्म होता है। खैर इंपैक्ट हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो अभी आप बताओ ये क्वेश्चन लिख सकते हो नहीं लिख सकते कि 1857 का रिवोल्ट है वो पहली लड़ाई नहीं थी, ना ही नेशनलिस्ट था और ना ही आज़ादी की लड़ाई थी। क्यों नहीं थी वो भी मैंने आपको समझा दिया, क्योंकि एस एन सेन ने कहा है। हाँ, पहला ये नहीं बताया सर आपने कि 1857 का रिवोल्ट वो पहली लड़ाई नहीं थी। भैया 1857 से पहले इंडिया में बहुत सारे मूवमेंट हो चुके थे, तो कैसे आप इसको पहला बोलोगे बताओ? बहुत सारे ट्राइबल मूवमेंट हुए हैं, एक आधे का नाम लिख सकते हो, जैसे आपको बताऊं सन्यासी रिवोल्ट लिखते हो, पेका rebellion लिख सकते हो, पीजेंट रिवोल्ट लिख सकते हो, वेल्योर म्यूटिनी लिख सकते हो, पोलीग्रास रिवोल्ट लिख सकते हो, ट्राइबल मूवमेंट है वो लिख सकते हो। यानी बहुत सारे ऐसे आंदोलन थे जो ऑलरेडी पहले हो चुके थे इससे पहले, तो आप इसको पहला तो बोल ही नहीं सकते ना, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स के बेसिस पे आप इस क्वेश्चन को लिख सकते हो, ठीक है। अब आप इस क्वेश्चन का आंसर लिखना और दोस्तों आप मुझे टेलीग्राम पर पोस्ट करना, मैं देखूंगा कैसे क्या है, फिर अपन आगे लिखेंगे, ठीक है। तो ये था आज का हमारा सेशन। उम्मीद करता हूँ कि आपको लेक्चर है वो पसंद आया होगा। थैंक यू दोस्तों।